आज हम बात करेंगे मिशन की। कौन से मिशन? सन का मिशन, सूरज का मिशन। सूरज का मिशन हमने देखा था चाँद का मिशन, यानी कि चंद्रमा का मिशन, लेकिन अभी हम फिलहाल देखेंगे सूरज का मिशन, क्योंकि हमारे इसरो ने, जिसको कि हम इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं, इसरो ने बहुत बड़ा काम किया सितंबर के महीने में, जो कि सूरज का मिशन उन्होंने लॉन्च किया और कंप्लीट किया। ये माना जा रहा है गाइस कि ये मिशन पाँच साल के लिए स्थिर है। पाँच साल के लिए ये मिशन सेटअप किया गया है, जिसके जरिए हम सूरज के बारे में जान पाएँगे, सूरज के उन लेयर्स के बारे में जान पाएँगे, जो कि उसकी अपर लेयर, लोअर लेयर और मिडिल लेयर के बारे में बात करता है। उसके अपर लेयर में क्या स्पेसिफिक चीज़ें हैं, उसके लोअर लेवल में क्या स्पेसिफिक स्पेसिफिक चीज़ें हैं, उसके बाकी मिडिल लेयर क्या जो क्या स्पेशल चीज़ें हैं, उसके बारे में हम जानने की कोशिश कर रहे हैं। How how you know that, अगर बात करें तो हम कैसे जान सकते हैं। जैसे कि आपको पता होगा कि सूरज पे, अगर नहीं भी पता है तो आप जान जाइए कि सूरज पे एक पॉइंट्स है जिसको हम लेग्रेनियन पॉइंट बोलते हैं। लेग्रेनियन पॉइंट फाइव होते हैं, ठीक है। टोटल फाइव पॉइंट है लेग्रेनियन पॉइंट सूरज पे, जो कि L one, L two, L three and L four and L five के नाम से जाना जाता है। लेग्रेनियन पॉइंट क्या होता है? ये सन एंड अर्थ के बीच में लेग्रेनियन पॉइंट होता है, जो कि आपको 1.5 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर के हिसाब से देखने को मिलेगा अर्थ से। तो आपको देखने को मिलेगा ये पॉइंट, स्टेबल पॉइंट इसको माना जाता है एक तरह से, कि अगर आपको कोई मिशन पता लगाना है सूरज के बारे में तो आपको सबसे बेस्ट अगर तरीका है तो L वन पॉइंट है। L1 पॉइंट यानी कि जहाँ पे आप बात कर सकते हैं ग्रेविटेशन की, तो ग्रेविटेशनल फोर्स वहाँ पे सन के और अर्थ के बीच में दोनों समान होती है, यानी कि स्टेबल होती है। तो इसलिए माना जाता है कि स्टेबल पॉइंट है ये, जिसको कि पार्क आइडेंटिफाई हम कर सकते हैं सैटेलाइट्स के मिशन से। यानी कि हम सूरज के बारे में अगर जानने की कोशिश कर रहे हैं तो L वन पॉइंट पे हम बहुत ही बेहतरीन तरीके से जान सकते हैं। उसके विंड के बारे में, अर्थ मैग्नेटर्स के बारे में स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। फिर आपका मॉनिटर करेगा सोलर एक्टिविटी, जो कि 24 आवर्स, 24 आवर्स के लिए मॉनिटर करेगा सोलर एक्टिविटी, वहाँ की सारी एक्टिविटियाँ जो हो रही हैं अर्थ सन पे, ठीक है। तो सन पे जो सारी एक्टिविटियाँ हो रही हैं थ्री डी मैप में आपको देखने को मिलेगा, जो कि मिल्की वे में आपको भी देखने को मिला था। इसका टेलीस्कोप की बात करें, ठीक है, वेव स्कोप की बात करें, उसके फोटो शूटिंग की बात करें, तो अभी हाल ही में फोटो शूटिंग आपको निकलने को देखने को मिला, निकल कर सामने आया। तो ये हमारा L वन मिशन जो था, जो कि लेग्रेनियन पॉइंट पर जाकर सेटल हुआ है। तो इसके बारे में हम लोगों ने सारे चीज़ समझा, सारे कंडीशन को समझा और सारी चीज़ों को समझा, ठीक है। तो ये क्या है लैग्रेंजियन पॉइंट, अगर आपको से कोई पूछे तो ये लैग्रेंजियन पॉइंट आपका वो पॉइंट है जो कि अर्थ के और सन के बीच में है, जो कि एक इक्वल ग्रेविटेशनल फोर्स को रियलाइज करता है। Thank you.